Hello friends, welcome to this channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये nasturtium के प्लांट के बारे में। ये देखिए, ये खूबसूरत जो फूल आप देख रहे हैं ये nasturtium का वैरायटी है और nasturtium में बहुत वाइब्रेंट कलर्स के फ्लावर्स होते हैं, जैसे कि ऑरेंज, येलो और थोड़ा सा सिंदूरी कलर्स के।
के कई वैरायटीज़ होते हैं और ये जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये ड्वार्फ वैरायटी का है, हाइब्रिड वैरायटी का है और इसका साइज़ छोटा ही होता है और फूल भर के आते हैं इसमें।
और ये जो आप देख रहे हैं फूल, ये अभी नहीं खिला हुआ है मेरे गार्डन में। ये मेरे पहले के वीडियोस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और बहुत इजी केयर, हम बोल सकते हैं नो केयर वाली प्लांट है और बहुत आसानी से ये सीड से ग्रो हो जाती है। फ्रेंड्स, हाल ही में मैंने आपके साथ शेयर की थी कैसे हम लोग सीड्स को जर्मिनेट कर सकते हैं और उसमें मैं ये nasturtium के सीड्स को आपके साथ शेयर की थी, इसको लगाई थी। करीब आ, मेरे ख्याल से तेरह चौदह दिन पहले हम लोगों ने इस सीड्स को लगाए थे।
जिन्होंने नहीं देखे हैं वो चैनल में जाके देख सकते हैं, लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और ये सातवां दिन का है और आप देख सकते हैं बहुत सारे सीड जर्मिनेट हो चुका है और इसका जो डायरेक्शन आप देख रहे हैं, जिस तरफ से लाइट आ रही है उधर की तरफ है। तो जर्मिनेशंस के बाद हमें जो सीड ट्रे है इसको रोटेट करते रहना है हर दिन, ताकि एक ही डायरेक्शन में उसको लाइट ना मिले और प्लांट के हर साइड में लाइट मिले।
और अभी आप इसको देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये अच्छा हो चुका है। दो लीव्स, मतलब दो पेयर ऑफ लीव्स के साथ साथ आपको और एक थर्ड जो पेयर है वो भी निकल चुका है। तो ये एकदम परफेक्ट टाइम है इसको ट्रांसप्लांट करने के लिए। ये आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा इस तरफ झुक गया है, तो एक्चुअली वो ऑपोजिट साइड में था और मैंने उसको रोटेट कर दी हूँ। और भी सीड्स जर्मिनेट हुआ है। और ये जो nasturtium आप देख रहे हैं ये दूसरा वैरायटी का nasturtium है और इसको हम लोगों ने बाद में इसको लगाए थे और ये भी लगभग सारे ही जर्मिनेट हो चुका है। और nasturtium के सामने ये अलग सीड्स है, ये भी winter flowers के ही सीड्स है। तो कैसे सीड्स को ग्रो करना है, कैसे मिट्टी प्रिपेयर करना है, ये सारे आपके साथ शेयर कर चुकी थी। और ये जो आप देख रहे हैं ये पूरे पूरे कोकोपीट में नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे nasturtium का जो लाइफ साइकिल होता है वो कितने दिन का होता है
और किस समय हमें इसमें मैक्सिमम ब्लूमिंग मिलता है।
तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए और देखिए इस तरह फूल हम लोग कैसे पा सकते हैं।
तो ये जो आप देख रहे हैं, ये पहले का ही वीडियो है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और ये जो आप देख रहे हैं, ये हम लोग कोकोपीट जो मिक्सचर है, कोकोपीट के साथ वर्मी कंपोस्ट में लगाए थे, ये वाला जो nasturtium के सीड्स थे। और आप देख सकते हैं ये जो स्टेज है, ये करीब तेरह से पंद्रह दिन का सीडलिंग्स है। और आप देख सकते हैं काफ़ी लेगी सा है, क्योंकि हम लोग जब कोकोपीट में प्लांट्स को लगाते हैं फ्रेंड्स, तो एक टाइम के बाद उस प्लांट को एज सच कोई जो फूड है, न्यूट्रिएंट्स है, वो कुछ नहीं मिल पाता है। तो इसलिए कई बार ऐसे लेगी बन जाता है और, और भी रीज़न हो सकता है। तो ये वन ऑफ the reason है। तो लेकिन इस बार मैंने जो लगाई हूँ वो पूरे कोकोपीट में नहीं लगाई हूँ। कैसे लगाई हूँ, किस तरह से उसको हम लोगों ने सीड्स को लगाए है कि हमें इतना जो हेल्दी प्लांट सीडलिंग्स मिला है, वो आप ज़रूर चेक करें वीडियो को फ्रेंड्स। तो आज अभी हम लोग देखेंगे कि एक बार जब जर्मिनेट हो जाता है और बारह से पंद्रह दिन में प्लांट्स में एटलीस्ट जो दो पेयर ऑफ लीव्स आ जाता है, तीन पेयर ऑफ लीव्स आए तब तो बहुत अच्छी बात है, तो आप उसको ट्रांसप्लांट कर दें। कोकोपीट में अगर आप लगा रहे हैं तब तो जल्दी कर देना चाहिए, और नहीं तो आप बारह से पंद्रह दिन के अंदर आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह इस तरह हाथों से ही आपको प्लांट को निकालना है आराम से, ताकि उसके जो जड़ें हैं वो डिस्टर्ब ना हो और जड़ें टूटे नहीं, तो बहुत आसानी से निकल जाती है। और उसके पहले थोड़ा सा मॉइस्ट कर दीजिए मिट्टी को, सॉइल मिक्स को जिसमें भी आप लगाए हैं, और इस तरह उठा लीजिए। ऐसे तो nasturtium जो प्लांट है वो कैसे भी मिट्टी में बहुत अच्छा करता है, लेकिन अगर हम लोग गमले में लगा रहे फ्रेंड्स तो आप एक बार ऑर्गेनिकली रिच मिट्टी तैयार कर लीजिए, उसमें वर्मी कंपोस्ट लगाइए और जो वेल ड्रेन सॉइल तैयार करिए, क्योंकि वेल ड्रेन ज़रूरी है अगर आप गमले में लगा रहे हैं। तो मेरा जो हिसाब है फ्रेंड्स, एक तिहाई एक तिहाई एक तिहाई, मतलब गार्डन सॉइल, सैंड और जो आपका वर्मी कंपोस्ट है, ये तीनों हम लोग बराबर मात्रा में मैं मिला लेती हूँ। थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक बार आप तैयार कीजिए मिट्टी को और फिर उसको पॉट में डालने के बाद अच्छे से उसको आप मॉइस्ट कर ले, और जो प्लांट है बहुत हल्के हाथों उसको बस रख देना है फ्रेंड्स। तो ज़रूरी है कि आप पानी से आप मॉइस्ट कर ले पहले मिट्टी को, और जैसे मैंने दिखाया आप ऐसे रख दीजिए, और फिर बाकी जो मिट्टी आपको डालना है वो ऊपर से फिर डालिए।
तो इस प्रोसेस में अगर आप करेंगे तो आपका जो जो प्लांट का जो रूट सिस्टम है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो क्योंकि छोटा प्लांट है, रूट्स सिस्टम को अगर हम हार्म करेंगे तो हो सकता है कि जो सीडलिंग है वो बच ना पाए। तो इसीलिए फ्रेंड्स इस तरीके से अगर आप लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। Not only nasturtium, आप कोई भी सीडलिंग्स को अगर इस तरह लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। Nasturtium को धूप बहुत पसंद है, इसको अगर आप सन में रखेंगे तो बहुत अच्छी बात है। सुबह की जो सूरज की रोशनी में, ऐसे भी जो दोपहर की सूरज की रोशनी होती है वो बहुत तेज़ होता है विंटर में भी, तो उससे अगर हम बचा पाए तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आपके यहाँ बहुत अच्छा सन नहीं भी आता है तब भी कोई बात नहीं है, लेकिन एकदम आप अगर शेड में रखेंगे तो इसमें सिर्फ फॉयलेज आपको मिलेगा। फॉयलेज भी बहुत सुंदर है ऐसे, लेकिन आपको फूल नहीं मिलेगा। तो इसको सन लाइट्स की बहुत अच्छी सनलाइट बहुत चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह लगाने के बाद आप गमले को दो तीन दिन थोड़ा शेड में रखिए, उसके बाद आप इसको आप ऐसी जगह रखिए जहाँ इसको धूप मिले। ट्वेंटी फिफ्थ डे है और आप देख सकते हैं जो प्लांट्स है काफ़ी बुशी हो गया है, कई सारे लीव्स इसके निकल आया है और जो लेगिनेस था वो भी चला गया है। और ऐसे भी जो ये nasturtium प्लांट्स होता है ये थोड़ा सा आ, बोल सकते हैं क्योंकि वाइन है ये आ, ये जो है हाइब्रिड क्वालिटी का है तो बहुत लंबा नहीं होता है, लेकिन आ, इसके जो आ, जो सॉफ्ट वुड्स होते हैं, इसके जो आ, जो ब्रांचेस होता है तो वो जैसे जैसे बड़ा होगा वो फैलेगा और आपको वो लेगीनेस हम नहीं बोल सकते हैं, वो बुशी होता जाता है और वो ट्रेल करता है। तो हैंगिंग बास्केट में भी ये फ्लावर बहुत अच्छा दिखता है और ज़मीन में एज अ ग्राउंड कवरेज भी आप, आप लगा सकते हैं। और ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये थर्टी फाइव फिफ्थ डे का है, पैंतीस दिन, और आप देख सकते हैं इसका बुशीनेस और बढ़ते जा रहा है। फ्रेंड्स अगर आपको अपने प्लांट्स को ट्रेल नहीं कराना है नीचे की ओर तो आप इस तरह स्टिक लगा सकते हैं और स्टिक में जब इसकी पत्तियाँ थोड़ा सा सपोर्ट इसको मिलता है तो वो फिर ऊपर की तरफ बढ़ता है और घना टाइप दिखता है, नीचे नहीं लटकता है। और इस समय तक भी आपको कोई खाद वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप दूसरे पौधे में अगर सरसों खली दे रहे हैं तो आप इसको भी दे सकते हैं। और फ्रेंड्स अब जाके इसको साठ दिन हो चुका है पूरे और अब आप देख सकते हैं कली बनना शुरू हो चुका है।
तो आपका जब प्लांट बुशी हो जाए तो आप इसको सरसों खली खाद, जो लिक्विड सरसों खली खाद आप दे सकते हैं, नहीं भी देंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बार बार खाद वगैरह, फर्टिलाइज़र वगैरह इसको प्रोवाइड कराने की ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड्स, बहुत अच्छी चीज़ ये है कि इसमें पेस्ट, इंसेक्ट्स वगैरह नहीं लगता है। तो जो हम लोग नीम ऑयल वगैरह स्प्रे करते हैं तो उस, उसका खर्च भी बच जाता है और काफ़ी अच्छा रहता है। और ये भी बोला जाता है कि इसको रखने से बाकी प्लांट्स में भी नहीं लगता है। तो ये एक दूसरा बेनिफिट है फ्रेंड्स कि इसको अगर आप लगाते हैं तो इसके चलते बाकी प्लांट्स में भी जो इंसेक्ट पेस्ट नहीं लगता, ये एक रिपेलेंट का भी काम करता है। और ये जो nasturtium है, इसके जो पत्तियाँ है, इसके फूल है, ये सारे एडिबल है। इंटरनेट में अगर आप सर्च करेंगे तो इसका बहुत यूज़ आपको मिल जाएगा। ये एक मेडिसिनल प्लांट के रूप में भी यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स, आप दो महीने में आप देख सकते हैं किस तरह ये एकदम घना हो चुका है और गमला भी नज़र नहीं आ रहा, इतना घना है। और इसके प्लांट, इसके जो लीव्स आप देख सकते हैं, ये जो वेरीगेटेड लीव्स है, ये कितना खूबसूरत दिख रहा है। दोस्तों, आप देख सकते हैं फूल के किस तरह पत्तों के बीच से एकदम पॉप आउट कर रहा है और बहुत प्यारा सा लग रहा है देखने में। तो ये कलर है इसका, देखिए ये आप बोल सकते हैं गोल्डन येलो और बीच में आप थोड़ा सा रेड का जो लाइन्स है आप देख सकते हैं। बहुत प्यारा सा फूल होता है ये। ये देखिए ट्यूबुलर फ्लावर है तो बहुत खूबसूरत दिखता है। तो दो महीने के आसपास इसमें ब्लूमिंग शुरू हो जाती है फ्रेंड्स। और इस तरह आप देखिए, इस तरह कली बनते हैं इसके, सेंटर से ही वहाँ से कली बनती है। करीब तीन महीना हो चुका है और आप देख सकते हैं कितना भर भर के फूल खिल रहा है। ये देखिए, कुछ फूल खिल रहा है, कुछ फूल सूख रहे हैं। इस तरह पूरा एकदम पत्ते में भी उतनी रौनक है जितनी फूलों में है। और ये सब इस जो ये जो पीरियड है, थ्री मंथ्स वाला जो पीरियड है, ये इसका मैक्सिमम ब्लूमिंग वाला पीरियड होता है तीन से साढ़े तीन महीना। और उसके बाद इसमें सीड्स बनना शुरू हो जाता है। और आपको पता है अगर हम लोग सीड्स को रखते हैं तो फूल खिलना थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि सीड्स को सूखने में प्लांट्स का काफ़ी सारा एनर्जी चला जाता है। तो आप एक काम कर सकते हैं, अगर आपको और फ्लावरिंग चाहिए
तो डेड हेडिंग करते रहिए। सूखे फूलों को।
आप पहले ही आप तोड़ दीजिए, सीड्स बनने ना दे। और उसके बाद पौने चार महीना जब करीब आ जाए तब आप आपको अगर सीड्स रखना है तो सीड्स उसको बनने दे सीड्स और आप देख सकते हैं इस तरह इसमें सीड्स बनने लगते हैं। ये सीड पॉट है और इसके अंदर सीड्स होता है। तो आप देख सकते हैं करीब तीन सीड्स होता है एक सीड पॉट के अंदर और बहुत आसान है, आप सीड्स को रख सकते हैं संभाल के नेक्स्ट सीज़न के लिए। और फ्रेंड्स हम जैसे कि मैंने बताया कि तीन महीना के आसपास इसका मैक्सिमम ब्लूमिंग टाइम होता है और करीब करीब उसके बाद जो है वो एक महीना तक रहता है, फूल देते रहता है, उसके बाद भी थोड़ा बहुत रह देता है। लेकिन नीचे से जो पत्तियाँ है और जो ब्रांचेस है वो सूखने लगते हैं तो आपको जो सूखे पत्तियाँ वगैरह उसको हटाते रहना है। आप देख सकते हैं किस तरह ये एकदम लटक चुका है और इसके थोड़े दिन बाद ही धीरे धीरे आप, क्योंकि काफ़ी जब पुराना हो जाता है प्लांट्स, एक दो एक दो फूल खिलता है और इस तरह तो बहुत वो फिर हमारे गार्डन में मैच नहीं करता दूसरे फ्लावर फ्लावर्स के साथ, क्योंकि ये जो टाइम होता है फ्रेंड्स, ये फूल खिलते खिलते और ख़त्म होते होते करीब करीब वो गर्मी आ जाती है, मार्च के एंड हो जाता है और गर्मी आ जाती है तो ऐसे भी धूप बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो हम बोल सकते हैं इस प्लांट का जो लाइफ साइकिल है करीब करीब चार महीने का है। और और फ्रेंड्स ये एक नो केयर वाली प्लांट है, आपको फर्टिलाइज़र देने की टेंशन नहीं है, आपको स्प्रे वगैरह जो इंसेक्ट स्पेस अटैक के लिए जो हम स्प्रे करते हैं उसको देने का टेंशन नहीं है। है ऐसे प्लांट लवर है जिनके पास टाइम नहीं है, वो इस प्लांट को तो ज़रूर लगाइए, फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर लगाए। ज़मीन में भी लगाएंगे तो एज अ ग्राउंड कवरेज ये बहुत सुंदर दिखता है। तो फ्रेंड्स और और एक बात, ये अगर आप ग्राउंड में लगाते हैं तो ये एक self seeding प्लांट है। नेक्स्ट ईयर ये अपने आप आप देखेंगे कि पौधा निकल आता है। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास ज़मीन है तो ज़मीन में तो ज़रूर लगाए। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप अभी भी नहीं लगा है इस प्लांट को तो इसको, इसके सीड्स को ज़रूर लगा दे। अगर आपको प्लांट मिलता है तब तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तब भी आप इस, इसके सीड्स को अभी भी लगा सकते हैं, क्योंकि सीड्स जो है पाँच से सात दिन में जर्मिनेट हो जाता है और दस से पंद्रह दिन के बीच आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और ये जैसे कि मैंने बताया कि दो महीने के बाद से ये एक दो एक दो फूल खिलना शुरू कर देता है।
इस साल का जो nasturtium के सीडलिंग्स है उसको अभी तक मैंने ट्रांसफ़र नहीं की हूँ। करने का समय आ चुका है और जल्द ही कर लूँगी, थोड़ा सा टाइम की कमी हो रही है और आपके साथ शेयर करूँगी। और फ्रेंड्स चैनल के साथ बने रहिए और आशा करती हूँ कि इस साल भी बहुत अच्छा ब्लूमिंग होने वाला है nasturtium में।
फ्रेंड्स इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए। Thank you for watching. Happy gardening friends.